नमस्कार दोस्तों, IndianMoney.com Hindi पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है fayaz. हमारे देश में हर एक इंसान का सपना होता है कि वो अपना खुद का बिजनेस शुरू करे, लेकिन बिजनेस शुरू करने के लिए एक बहुत ही बड़ी बाधा जो हमारे सामने आती है वो होता है कैपिटल। इनिशियल जो पैसा लगेगा बिजनेस को सेटअप करने के लिए वो ज्यादातर केसेस में हमारे पास नहीं होता है, इसलिए हमको लगता है कि यार ठीक है, जो नौकरी मैं कर रहा हूं वही करते रहता हूं, कोई बात नहीं है। लेकिन आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आठ ऐसे सिंपल बिजनेस आइडियाज जो आप कर सकते हैं बहुत ही कम कैपिटल रिक्वायरमेंट के साथ। इनफैक्ट बहुत सारे ऐसे बिजनेस आइडियाज भी हैं जिसमें आपको बिल्कुल कैपिटल की भी जरूरत नहीं है। तो एक एक करके इसके बारे में समझते हैं। सबसे पहले तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे आने वाले किसी भी अपडेट को मिस ना करें। और अब आते हैं सीधा पॉइंट पर। सबसे पहला बिजनेस आइडिया जो आप शुरू कर सकते हैं वो आप कर सकते हैं as a real estate broker. बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो बेसिकली उनकी प्रॉपर्टीज होती हैं, उन लोग या तो मतलब उस प्रॉपर्टी को बेचना चाहते हैं, और बहुत सारे ऐसे दोस्त भी होते हैं हमारे जो बोलते हैं यार कोई सस्ती सी प्रॉपर्टी है कि तेरे पहचान की, तो कोई होगी तो बताना ना। और हम लोग उस चीज को मतलब बड़े आसानी से उनको फ्रीली कनेक्ट कर देते हैं और बीच में हम लोग कुछ कमाते नहीं, हमको लगता है कि यार इसमें क्या दलाली कमाएंगे, तो मतलब शर्म की बात हमको लगती है। लेकिन दलाली कमाना कोई शर्म की बात नहीं है। एजेंट बेसिकली जो इंटरेस्ट कमाते हैं बीच में इस पूरे प्रोसेस के दौरान, ये एक अच्छी खासी इनकम का सोर्स होता है और ये पूरी दुनिया में एक रिस्पेक्टेबल प्रोफेशन है। तो हम अगर इनफैक्ट किसी को अगर घर चाहिए एज अ खरीदने के लिए या फिर अगर चाहिए किसी को किराए पर, तो अगर आप जानते हैं किसी इस दोस्त को जो कि किराए पर घर ढूंढ रहा है सस्ते में, अगर आपको पता है आपके आसपास के विसिनिटी में, तो आप बेशक जाकर उस ओनर से बात कर सकते हैं, बोल सकते हैं कि मैं आपको एक किराएदार ला के दूंगा, अच्छा रिलायबल किराएदार ला के दूंगा, क्या आप मुझे थोड़ा सा कमीशन देंगे? ऑफकोर्स वो आपको हाँ बोलेगा, क्योंकि उसका एक आप सरदर्द दूर कर रहे हैं और उस सरदर्द दूर करने का आप एक छोटा सा फीस ले रहे हैं उससे, इससे कोई, कोई शर्म की बात नहीं है। तो निश्चित ही आप रियल एस्टेट के फील्ड में प्रवेश कर सकते हैं और इवेंचुअली अपने इस बिजनेस को और बड़ा और बेहतर बना सकते हैं। अगला चीज जो आप कर सकते हैं वो ये है कि आप एक आइसक्रीम का बिजनेस शुरू कर सकते हैं। आइसक्रीम का बिजनेस शुरू करने में कोई ज्यादा चीजों की जरूरत नहीं है। आइसक्रीम का बिजनेस शुरू करने को लेकर बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी यूट्यूब पर मौजूद हैं जो आपको ज्यादा बेहतर इसके बारे में सिखा देंगे। इनफैक्ट आइसक्रीम को शुरू करने को लेकर सिडबी यानी कि small industries development bank of India ने बहुत सारे ऐसे कोर्सेज भी बनाए हुए हैं जो आपको उनकी वेबसाइट पर मिल जाएगा। मैंने बहुत पहले बचपन में इसका एक वीडियो देखा था कि कैसे कुल्फी बना सकते हैं, कैसे टोफू बना सकते हैं, कैसे पनीर बना सकते हैं। ना सिर्फ वो आपको सिखाते हैं बल्कि आपको इनिशियल कैपिटल भी देते हैं, आपको जो मशीनरी चाहिए वो भी देते हैं। तो small industries development bank of India आपको इस चीज में आराम से हेल्प करेगी और आपके इस आइसक्रीम के बिजनेस को शुरू करने में आपकी बहुत हद तक सहायता भी करेगी। नेक्स्ट है इंश्योरेंस एजेंट बनना। मुझे पता है इंश्योरेंस एजेंट एक ऐसा शख्स होता है जिसको हम लोग 2020 से पहले काफी ज्यादा अवॉइड करते थे। हमारे कोई भी दोस्त है, कोई भी रिश्तेदार है जो इंश्योरेंस वगैरह बेचते थे तो हम लोग उनके कॉल्स को अवॉइड करते थे, ब्लॉक लिस्ट में डाल देते थे, रिसीव ही नहीं करते थे। लेकिन 2020 के आने से एक चीज अच्छी हुई है कि लोगों में इंश्योरेंस के प्रति उनकी जागरूकता बढ़ी है। चाहे वो हेल्थ इंश्योरेंस हो, चाहे वो लाइफ इंश्योरेंस हो, लोगों ने इंश्योरेंस की अहमियत को समझा है। और आज से पहले, इस साल से पहले इंश्योरेंस बेचने का या इंश्योरेंस दिलवाने का काम इससे अच्छा नहीं हो सकता था। तो अगर आप इस फील्ड के बारे में बहुत दिन से सोच रहे थे तो ये वक्त आ गया है कि आप इसके बारे में और ज्यादा रिसर्च करके इस फील्ड को स्टार्ट कर दें, इनफैक्ट आज बहुत सारे लोग इंश्योरेंस लेना चाहते हैं लेकिन उनमें अवेयरनेस नहीं है, उनको समझ में नहीं आता है कुछ कुछ टेक्निकल चीजें। तो अगर आप उनको सिंपल भाषा में समझा सकते हैं कि ये इंश्योरेंस के क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, कितना प्रीमियम भरना है, कितना इसका लॉक इन पीरियड है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, अगर आप उसको आसान से समझा सकते हैं अपने कस्टमर्स को तो निश्चित ही आपका कस्टमर बेस धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। इतना ही नहीं, आप इंश्योरेंस और रियल एस्टेट एक साथ कर सकते हैं। अगर आपने अपने मोहल्ले में एक छोटी सी दुकान लगाकर वहां पर आप इंश्योरेंस और रियल एस्टेट का बिजनेस करना चाहें तो आप दोनों भी आराम से कर सकते हैं और दोनों आपके इनकम के सोर्सेज आप बना सकते हैं। अगली चीज जो आप कर सकते हैं वो होता है कि एक ट्यूशन या कोचिंग सेंटर खोल सकते हैं। बेसिकली अगर आपके कॉलोनी में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं या जो आपको भैया दीदी करके बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट करते हैं, इज्जत करते हैं आपकी, और आपका मान लीजिए आपके घर में बहुत सारे ऐसे मतलब आपके छोटे भाई बहन हैं जिनको आप पढ़ाते हैं, आपको पढ़ाना इन जनरल पसंद है, या फिर आप एक ऐसे इंसान हैं जो लास्ट मोमेंट पर एग्जाम के जस्ट पहले अपने दोस्तों को अच्छे से किसी कॉन्सेप्ट को समझा सकते हैं, तो यकीन मानिए आप ट्यूशन या कोचिंग के बिजनेस में जरूर आ सकते हैं और उसमें बहुत अच्छा भी कर सकते हैं। ट्यूशन या कोचिंग का बिजनेस में अच्छा आप इसलिए कर सकते हैं एज अ प्राइवेट टीचर क्योंकि बहुत सारे आज कॉलेजेस में और बहुत सारे स्कूल्स में इनफैक्ट ये इलीगल हो गया है, टीचर्स को यहाँ पर गैर कानूनी होता है अगर वो प्राइवेट ट्यूशंस लेते हैं तो। टीचर्स को यहाँ पर कहा जा रहा है कि आप स्ट्रिक्टली स्कूल में ही, कॉलेज में ही अच्छे से पढ़ाइए, आप प्राइवेट ट्यूशंस ना लें, क्योंकि पहले बहुत बार ऐसा होता था कि टीचर्स लोग कॉलेज में या स्कूल में ठीक से पढ़ाते नहीं थे इस लालच में कि हम लोग ट्यूशन वगैरह लेकर इस कॉन्सेप्ट को ज्यादा बेहतर समझाएंगे और ज्यादा पैसे कमाएंगे। लेकिन अब ये नया कानून आने के बाद से टीचर्स स्पेशली कॉलेज और स्कूल वाले ये नहीं कर सकते, लेकिन आप एज अ प्राइवेट टीचर इसको आराम से कर सकते हैं और आप बहुत ज्यादा इसको पैसे इसमें बना सकते हैं क्योंकि आप इसे इवेंचुअली स्केल अप भी कर सकते हैं। शुरुआत में आप अपने घर पे ही ट्यूशन वगैरह ले सकते हैं अलग अलग बैचेस में, और इवेंचुअली जैसे जैसे आपकी डिमांड बढ़ेगी, पॉपुलैरिटी बढ़ेगी, आप बाद में एक प्लेस रेंट पर लेकर वहां पर चेयर टेबल वगैरह का सेटअप कर कर इसे और बेहतर बड़ा बिजनेस भी बना सकते हैं। नेक्स्ट चीज जो आप कर सकते हैं वो है इवेंट प्लानिंग। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि शादी वगैरह होती है जिनके घरों में, तो बेसिकली एक कोई लड़का या लड़की होती है जो सारी तैयारियां देखता है, वो केटरिंग वाले से भी बात करता है, वो लाइट वाले से भी बात करता है, वो तंबू वाले से भी बात करता है। तो अगर आप वो घर का, परिवार का वो शख्स हैं जो ये सारी चीजें टेक केयर करता है, या फिर आप एक ऐसे स्टूडेंट हैं जो अपने कॉलेज वगैरह के फेस्ट में आगे बढ़कर काम करते हैं और बहुत रिलायबल है, बहुत डिपेंडेबल है, तो वक्त आ गया है कि आप अपनी स्किल को अलग लेवल पर ले जाएं और आप इवेंट प्लानिंग का बिजनेस शुरू करें। मैंने खुद इवेंट प्लानिंग के बिजनेस को बहुत नजदीक से देखा है, मैं खुद इवेंट्स में बहुत ज्यादा होस्टिंग करता हूं और मैंने देखा है कि काम ज्यादा मुश्किल नहीं है। आपको बस कोऑर्डिनेट करना है, आपको बस फॉलो अप करना है एंड क्लाइंट और ये सारे वेंडर्स के बीच में, और आपको इंश्योर करना है कि जो आपका शो है, जो भी आपका इवेंट है, वो स्मूथली एग्जीक्यूट हो जाए। और ये सारा जो सरदर्द है तंबू वाले का, केटरिंग वाले का, लाइट वाले का, डीजे वाले का, होस्ट वाले का, इस सबको आप एक सिंगल पॉइंट कम्युनिकेशन होते हैं और अपने क्लाइंट को आप एक अच्छा शो प्रोवाइड करते हैं। तो बेसिकली यही होता है इवेंट प्लानिंग, ये आप आराम से कर सकते हैं। इसमें तो इनफैक्ट कैपिटल की जरूरत भी नहीं है। आपके कॉन्टैक्ट्स अगर हैं, अगर आपके पास क्लाइंट बेस है, तो आप इस बिजनेस को निश्चित ही शुरू कर सकते हो और इवेंचुअली धीरे धीरे आपका यहाँ पर पॉपुलैरिटी बढ़ेगा, आपके बारे में अच्छी माउथ ऑफ वर्ड, जो वर्ड ऑफ माउथ की पब्लिसिटी होती है उससे होगी, तो इवेंचुअली आपका ब्रांड और ज्यादा बेहतर और बड़ा बन जाएगा। अगली चीज जो आप कर सकते हैं वो आप कर सकते हैं एक ड्राइविंग स्कूल का बिजनेस आप खोल सकते हैं। बेसिकली अगर मान लीजिए आपके बहुत सारी गाड़ियां हैं घर में जो पड़ी पड़ी हुई हैं, मतलब कोई उसका फायदा नहीं हो रहा है, और आपके बहुत सारे दोस्त हैं जो आपको बोलते हैं कि आप मुझे, मुझे ड्राइविंग सिखा देगा क्या, तो आप फुकट में मत सिखाइए उसको, फ्री में मत सिखाइए, आप उस बंदे से थोड़ा से पैसे ले लीजिए। आपकी अपनी गाड़ी के एक बेसिकली जो रजिस्ट्रेशन होती है एक ड्राइविंग स्कूल वाली, वो रजिस्ट्रेशन वगैरह करवा कर अपने मोहल्ले के लोगों से आप ड्राइविंग क्लासेस लेना शुरू करवा सकते हैं। उसके बाद इवेंचुअली अगर आप उनको सिखा दें तो आप इस बिजनेस को डेफिनेटली स्केल अप कर सकते हैं, क्योंकि अगर मान लीजिए आपको साल भर में नहीं, महीने भर में मान लीजिए आपको दस बारह भी कस्टमर्स आ जाते हैं, तो आपको इससे आप अच्छा खासा इनकम जनरेट कर सकते हैं और आपके ओवरऑल इनकम के सोर्सेस को आप और भी ज्यादा बेहतर और बड़ा बना सकते हैं। अगली चीज जो आप कर सकते हैं वो है फूड केटरिंग का बिजनेस। अगर आप एक ऐसे इंसान हैं जिसके खाने की बहुत ज्यादा तारीफ होती है, अगर आपके हस्बैंड या आपकी वाइफ आपके खाने के मतलब जो भी आप पकवान बनाते हैं उसकी बहुत ज्यादा तारीफ करते हैं, अगर आपके अड़ोस पड़ोस के लोग, आपके दोस्त, आपके कलीग, आपके रिश्तेदार आपके खाने की बहुत ज्यादा तारीफ करते हैं, तो वक्त आ गया है कि आप अपने स्किल को अगले लेवल पर ले जाएं और आप फूड केटरिंग का बिजनेस शुरू करें। शुरुआत आप बहुत छोटी सी कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आप एक बिल्डिंग में रहते हैं जहां पर दो तीन बैचलर लड़के लड़कियां रहते हैं, तो अगर उनको खाने वगैरह की जरूरत है तो आप उनको कैजुअली जाके बोल दीजिए कि बेटा मैं यहाँ पर टिफिन सर्विसेज भी चला रही हूँ, अगर आपको चाहिए तो मैं आपको टिफिन प्रोवाइड करूंगी, महीने का इतना इतना लूंगी। इसे करके आप धीरे धीरे शुरू कर सकते हैं और इवेंचुअली जब आपकी डिमांड बढ़ेगी आप प्रॉब्ली एक और लड़के को या लड़की को अपने साथ काम पे रख सकते हैं और उसके बाद धीरे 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 करके आप इस बिजनेस को स्केल अप कर सकते हैं। प्रॉब्ली आप आगे जाके एक होटल भी खोल सकते हैं अपना। तो इस बिजनेस में डेफिनेटली आप काफी हद तक आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि अच्छे खाने के लिए कभी भी लोग पैसे देने से नहीं हिचकिचाते। और आखिरी और सबसे आसान और सिंपल सा बिजनेस आइडिया जो आप कर सकते हैं वो है बुटीक, स्पा या सैलून का बिजनेस। बेसिकली बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं, बहुत सारी ऐसी महिलाएं होती हैं छोटे शहरों में खास करके, जिनको टेलरिंग वगैरह का बहुत शौक होता है, जिनके पास बेसिकली ब्यूटी पार्लर वगैरह का उन लोग कोर्स कर चुके होते हैं, होम साइंसेज वगैरह में वो लोग अच्छे होते हैं। तो ऐसे में आप ये कर सकते हैं कि आप अपने मोहल्ले में ही एक छोटा सा ब्यूटी पार्लर का सलून खोल सकते हैं, आप अपने घर में ही खोल सकते हैं। इनफैक्ट अपने घर में एक छोटा सा सेक्शन क्रिएट करके आप वहां पर बेसिक सेटअप वगैरह लगाकर इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं। मेरे खुद के बहुत सारे दोस्त की मम्मीज इनफैक्ट ये इस तरह का बिजनेस करती थी और आज वो करते करते इतनी बड़ी हो गई थी कि वो अपने शहर के सबसे प्राइम लोकेशन पर उन्होंने अपना एक दुकान खोला था और उन्होंने अपना बुटीक खोला था, जहां पर बहुत सारे कस्टमर्स उनके अलग अलग जगह से आते थे, खास अपॉइंटमेंट लेकर उनके साथ अपना जो भी काम है, जो भी उनकी सर्विसेज है वो लेते थे और वो काफी सारे पैसे भी उन्होंने उस चीज में बनाए थे। तो अगर आप बिजनेस सेटअप करने के बारे में और ज्यादा बेहतर सीखना चाहते हो तो आप डाउनलोड कर सकते हैं Financial Freedom App. वहां पर हमने बहुत सारे ऐसे कोर्सेज बनाए हुए हैं, पचास से भी ज्यादा कोर्सेज हैं छह अलग अलग भाषाओं में, जहां पर मेंटर्स खुद आपको आकर सिखाएंगे कि बिजनेस उन्होंने कैसे शुरू किया, शुरुआती चैलेंज से उन्होंने कैसे डील किया और कैसे उन्होंने एक सक्सेसफुल कंपनी और सक्सेसफुल ब्रांड को बड़ा किया। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो उस ऐप को जरूर डाउनलोड करें। ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को शेयर करिए और इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे आने वाले किसी भी अपडेट को मिस ना करें। मेरा नाम है fayaz, आप देख रहे हैं इंडियन मनी डॉट कॉम।